नमस्कार, DILICIOUS FOOD RECIPE channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे हरियाणा में सर्दी में बनने वाली bajara ki roti। इसको बनाना एकदम आसान और जल्दी से बनके तैयार हो जाती है। और साथ में बनाएँगे हम गाजर का रायता और लाल मिर्च की चटनी। लाल मिर्च की चटनी बाजरे की रोटी के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने यहाँ पर आधा के जी गाजर ली है। मैंने इसको अच्छे से धो के साफ़ करके छील लिया है। और यहाँ पर हमने पाँच सात लाल मिर्च को मैंने छोटे छोटे पीसीज में करके इसको पहले पानी में भिगो के रख दिया था ताकि हमारी मिर्च फूल सके। देखो यहाँ पर हमारी मिर्च भी थोड़ी फूल गई है। और ये हम लहसुन लेंगे लाल मिर्च के लिए, जहाँ पर दस बारह कली हैं। और ये लहसुन लेंगे हम रायते के लिए और साथ में लेंगे हम चार पाँच हरी मिर्च। पहले हम गाजर को अपना बारीक बारीक कट करके हम गाजर को बॉईल करेंगे। यहाँ पर इस तरह से हमने गाजर को हम कटिंग करेंगे। यहाँ पर हमने सारी गाजर को ऐसे कट कर लिया है। अब इसको हम कुकर में एक दो सीटी लगाएँगे। यहाँ तब तक हमारी कुकर में सीटी आती है तब तक हम अपनी लाल मिर्च तैयार कर लेंगे। उसके लिए हम पहले सबसे पहले लहसुन डालेंगे कुंडी में और इसको हम ऐसे बारीक कूटते हुए इसको हम अच्छे से मैश कर लेंगे। पहले हम लहसुन को थोड़ा बारीक मैश करेंगे, बाद में डालेंगे इसमें हम लाल मिर्च। यहाँ पर हमने ऐसे ऐसे कूटते हुए अपने लहसुन को अच्छे से बारीक मैश कर लेना है। यहाँ पर हमने लहसुन को बारीक मैश कर लिया। अब डाल देंगे इसमें हम अपनी लाल मिर्च। यहाँ पर लहसुन हमारा एकदम तैयार हो गया है। अब डालेंगे इसमें हम अपने एक चम्मच से लाल मिर्च। यहाँ पर हमने लाल मिर्च इसमें डाल के अब लाल मिर्च की हम चटनी बनाएँगे। यहाँ पर हमने सारी लाल मिर्च इसमें डाल दी है। हम बनाएँगे, अब इसको हम रगड़ेंगे अपनी लाल मिर्च को। अब यहाँ पर मैं इसको ऐसे कूटते हुए अपनी लाल मिर्च को भी ऐसे से अच्छे से फाइन पेस्ट पीस के हम अपनी मिर्च को अब तैयार करेंगे। मिर्च को भी हम ऐसे ही अपने कुंड लहसुन की तरह से बारीक रगड़ लेंगे। यहाँ पर हमने मिर्च को देख कितनी बारीक हमारी मिर्च हो गई है। तो हम यहाँ इसी तरह से अपनी मिर्च को रगड़ के हम यहाँ पे तैयार करेंगे। अब डाल देंगे इसमें हम अपना दही। दही का टेस्ट लाल मिर्च की चटनी बहुत अच्छा आता है और लाल मिर्च हमारी जब ज़्यादा तीखी हो तो दही से हमारी मिर्च का तीखापन भी कम हो जाता है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर दही डाला। अगर आपको दही पसंद ना हो तो आप यहाँ पर दही को स्किप कर सकते हैं, खाली लाल मिर्च की चटनी भी आप इसमें रख सकते हैं। यहाँ पर हमने लाल मिर्च की चटनी रगड़ के एकदम दही के साथ अच्छे से मैश कर लिया है और यहाँ पर इतनी बढ़िया लाल मिर्च की चटनी बन के हमारी तैयार हो गई। थोड़ा सा दही और डाल देंगे इसमें, पतली गाढ़ी जैसी भी आपको पसंद हो आप अपने हिसाब से चटनी रख सकते हैं। यहाँ पर हमारी लाल मिर्च की चटनी एकदम तैयार हो गई। अब चम्मच से हम इसको साफ़ करेंगे और एक कटोरी में अपनी चटनी को हमें निकाल लेंगे। चम्मच से इसको हमने अच्छे से साफ़ कर दिया है। अब एक कटोरी में आप अपनी सारी चटनी निकाल लेंगे।
यहाँ पर हमने सारी चटनी अपनी कटोरी में निकाल ली है। देखो कितनी बढ़िया लाल मिर्च की चटनी बन के तैयार हो गई है हमारी। और यहाँ पर हमारी कुकर ने भी दो सीटी लगा दी थी और हमने इस तरह से गाजर को एकदम गला के हमने तैयार कर लिया। अब गाजर को हम अच्छे से निचोड़ेंगे। हमने सारा पानी अपना निकालना है और गाजर को हमने एकदम अच्छे से निचोड़ना है। हमने गाजर में अगर पानी रह जाएगा तो इसका गाजर रायता अच्छा नहीं बनेगा, इसमें हल्की हल्की कच्ची महक आएगी। तो इसलिए हमने गाजर को एकदम टाइटली निचोड़ के अपने गाजर को हमने यहाँ पे तैयार कर लेना है। या हमने इस तरह से अपने गाजर को निचोड़ के हमें तैयार करेंगे। अब एक मैंने बाउल में दही को पहले फेंट के ऐसे तैयार कर दिया था। यहाँ पर हमारा दही हमने इस तरह से फेंट के हम अच्छे से तैयार कर रखा है। तो यहाँ पर इसमें डाल देंगे हमने जो गाजर बॉईल करके रखी थी अपनी वो गाजर को हम यहाँ पर हल्का सा मिक्स करेंगे। यहाँ पर हमने गाजर को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब डाल देंगे इसमें हम लहसुन और अदरक और हरी मिर्च को मैंने यहाँ पर कूट के अच्छे से पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। यहाँ पर हमने लहसुन और हरी मिर्च को डाल दिया है। अब डालेंगे इसमें हम काला नमक। अगर आपको काला नमक पसंद ना हो तो आप वहाँ पर वाइट नमक भी डाल सकते हैं। अब डालेंगे इसमें भुना हुआ जीरा। भुना हुआ जीरे का रायते में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब डाल देंगे इसमें हम एक चम्मच चाट मसाला। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे अपने मसाले को। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। यहाँ पर हमने सारे मसाले और गाजर को भी दही में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब डालेंगे इसमें हम हरा प्याज। हरा प्याज तो रायते में चार चाँद लगा देता है। मैंने यहाँ पर थोड़े से हरी प्याज बारीक कट कर ली थी। अब इसको भी हम यहाँ पर इसमें मिक्स करेंगे। यहाँ पर हमने रायते में अपने हरी प्याज को अच्छे से मिक्स कर लिया है। यहाँ पर हमारा रायता बन के एकदम तैयार हो गया है। हमारे लाल लाल मिर्च की चटनी बन गई, गाजर का रायता बन गया। अब बनाएँगे अपने bajara ki roti, जिसके लिए मैंने यहाँ पर बाजरे का आटा लिया है। इसमें हल्का सा गुनगुना पानी डालते हुए इसको हम अच्छे से अपने आटे को लगाएँगे। आटा हमने बाजरे का उतना ही लगाना जितनी हमने रोटी बनानी हमने इसका ज़्यादा आटा एक साथ नहीं लगा सकते बाजरे का, इसलिए हमने दो या तीन रोटी का आटा लगा के हम यहाँ पे तैयार करेंगे। और आटे को हमने जितना अच्छे से मैश करेंगे उतनी बढ़िया रोटी बन के हमारी तैयार होगी। तो इसलिए इसको हमने इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका हमें बाजरे का आटा लगा के हम यहाँ पे तैयार करेंगे। यहाँ पर हमने इस तरह से अपने बाजरे का आटा लगाना है। बाजरे का आटा हमने अच्छे से मैथ करना है। जैसे आऊँ हाथों की हथेली का प्रेस करते हुए हमने बाजरे का आटा लगा के हम यहाँ पे इस चीज़ का प्रेशर देते हुए हमने बाजरे का आटा लगा के हम यहाँ पे तैयार करेंगे। अगर बाजरे का आटा अच्छे से नहीं लगेगा तो हमारी रोटी फट जाएगी और हमारी रोटी बढ़ेगी नहीं। तो इसलिए जितना अच्छा हमारा आटा लगेगा उतनी बढ़िया हमारी bajara ki roti बन के तैयार होगी। तो हमने यहाँ पर बाजरे का आटा लगा लिया है। अब बनाएँगे हम अपनी रोटी। रोटी के लिए हमने आटा थोड़ा ज़्यादा लेना है। जितना हम गेहूँ का आटा लेते हैं हमने उससे ज़्यादा आटा लेके हम यहाँ पे तैयार करेंगे।
और हथेली का प्रेस करते हुए हमने इसके अच्छे से रोटी बना के हम तैयार करेंगे। और देखना हमारी रोटी बिल्कुल भी नहीं टूटेगी। जितना बढ़िया हमारा आटा लगेगा उतनी बढ़िया हमारी रोटी बन के तैयार होगी। यहाँ पर हमारी बाजरे की रोटी देख कितनी बढ़िया बन के तैयार हुई है। हमारी रोटी बिल्कुल भी नहीं टूटी और इतनी बढ़िया गोल रोटी बन के हमारी तैयार हुई है। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। ये रोटी मैंने गैस पे तवे पर डाल दी है और इस रोटी को हम हल्का सा सिकने देंगे। रोटी का ऊपर से हल्का सा कलर चेंज हो जाता है, तब हमने रोटी को पलटी करेंगे। यहाँ पर रोटी हमारी एक साइड से सिक के तैयार हो गई है। तब तक हमारी रोटी सिक के तैयार होती है, तब तक बनाते हैं हम दूसरे तरीके से अपने बाजरे की रोटी। अब हम इसका थोड़ा सा पानी लगाएंगे क्योंकि बाजरे का आटा जल्दी सूख जाता है, तो इसलिए हम हल्का सा पानी लगा के इस आटे को हम फिर से एक बार थोड़ा सा और मसलेंगे। अगर मसलेंगे नहीं तो हमारी बाजरे रोटी बनेगी नहीं, तो हमारी बाजरे रोटी टूट जाएगी। हम उतना ही आटा फिर लेंगे। पहले हमने बगैर सूखा आटा लगाए अपनी रोटी को बना के तैयार किया था। अब हम बनाएंगे थोड़ा सूखा आटा लगा के हम अपने बाजरे की रोटी बना के तैयार करेंगे। हमने यहाँ पर थोड़ा सूखा आटा लगाया और हाथों से उंगलियों से प्रेस करते हुए अपनी थोड़ी ही रोटी को बढ़ाएंगे। ये मेरा दूसरा तरीका है बाजरे की रोटी बनाने का। और इसको हम हल्का हल्का प्रेस करते हुए ऐसे जो हम पहले रोटी बनाई थी सेम, फिर आगे से सेम उसी तरह से अपनी रोटी को बना के हम यहाँ पे तैयार कर लेंगे। देखना हमारी ये रोटी भी कितनी बढ़िया रोटी बन के तैयार हुई है और ये रोटी भी हमारी बिल्कुल भी नहीं टूटी। अब आते हैं अपने गैस की तरफ। हमारी रोटी एक दोनों साइड से अच्छे से सिक गई है। अब इसको हम गैस पे सेक के अपनी रोटी को तैयार करेंगे। यहाँ पर हमारी रोटी को हमने गैस पे रख दिया। देख कितनी बढ़िया रोटी हमारी फूल के तैयार हो जाती है। बाजरी रोटी बहुत कम फूलती है। तो यहाँ पर मेरी रोटी फूल के तैयार हो गई है। एकदम परफेक्ट रोटी हमारी सिक्के यहाँ पे तैयार हो गई बाजरे की। यहाँ पर हमने एक रोटी को सेक के तैयार कर लिया है। अब आते हैं हमने दूसरी रोटी भी मैंने तवे पर डाल दी है। इस रोटी को भी हम सेम उसी तरह से सेक के तैयार करेंगे। हमारी पहली रोटी देखो कितनी बढ़िया रोटी सिक के हमारी यहाँ पे तैयार हो गई है। अब हम यहाँ पर दूसरी रोटी भी एक साइड से सिक के तैयार हो गई है। अब इसको हम यहाँ पे पलटी करेंगे। अब आप बनाएंगे अपनी तीसरी रोटी। इस तीसरी रोटी का भी हम सेम उसी तरह से उतना ही आटा लेंगे जितना हमने पहले दो रोटियों में लिया था। अब बनाएंगे अपने तीसरे तरीके से रोटी। इस रोटी को भी हमने उतना ही आटा लिया है। इसको भी हम थोड़ा सूखा आटा नीचे स्लैब पर डस्ट करेंगे। पहले हम अपने स्लैब को हल्का सा साफ करेंगे।
हम थोड़ा सूखा आटा नीचे डस्ट करेंगे। अब की बार हम बाजरी रोटी बेलन से बना के दिखाएँगे। और इसको हम हाथ से थोड़ा ऐसे प्रेस करते हुए अपने आटे रोटी को थोड़ा फैलाएँगे। इसको हाथ से हमने हल्का हल्का प्रेस करते हुए इसको हमने रोटी को फैला लेना है और कति एकदम हल्के हाथ से अपना बेलन चलाएँगे। इसके ऊपर हमने प्रेस नहीं करना ज़्यादा, जैसे हम गेहूँ की रोटी को बेलते हैं हमने उस तरीके से बाजरी रोटी को नहीं बेलना। इसमें कति एकदम हल्का हल्का बेलन चला के हमने बाजरी रोटी को बेल के हम यहाँ पे तैयार करेंगे। यहाँ पर हमारी बाजरी रोटी बेलन से भी बेल के देखो कितनी बढ़िया रोटी बन के हमारी तैयार हो गई है। और ये रोटी भी हमारी बिल्कुल भी नहीं टूटी और इसको हम आराम से उठाएँगे। और यहाँ पर हमारी तीसरी रोटी भी बेलन से भी बन के हमारी रोटी तैयार हो गई। यहाँ पर मैंने आप लोगों को तीन तरह से बाजरी रोटी बना के दिखाया है। अब इस रोटी को भी हम दूसरी रोटी को भी सेम उसी तरीके से अपनी को सेक के तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमारी ये रोटी भी इतनी बढ़िया सीख गई है। हमने यहाँ पर दो रोटी बना के तैयार कर ली है। अब करेंगे रोटी को अपनी को सर्व, जिसके लिए मैंने एक कटोरी लाल मिर्च की चटनी और गाजर का रायता डाल लिया है। अब रखेंगे अपनी बाजरे की रोटी। अब इसके ऊपर लगाएँगे हम यहाँ पे aluni ghee. बाजरे की रोटी के साथ घी का और लाल मिर्च का टेस्ट और साथ में हो गाजर का रायता बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पर हमने घी को लगा दिया है। आप लोग मुझे कमेंट में बताना आप लोगों को मेरी बाजरे की रोटी कैसी लगी और मेरी वीडियो पसंद आती है तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.